दिवाली के दिन लक्ष्मी जी और गणेश जी की मूर्ति कैसी होनी चाहिए? दिवाली पर मिट्टी की बनी मूर्ति का पूजन करना सबसे शुभ माना जाता है। आप अष्टधातु, पीतल या चांदी की मूर्ति का भी पूजन कर सकते हैं। सेकंड, धनतेरस के दिन भगवान गणेश और लक्ष्मी की मूर्ति खरीदते समय ध्यान दें कि दोनों की अलग अलग मूर्ति खरीदें, ना कि एक साथ। जैसे एक साथ बैठे होते हैं उनकी नहीं, अलग अलग होनी चाहिए। थर्ड, दिवाली के दिन गणेश लक्ष्मी जी की बैठी हुई मूर्त की मूर्ति का ही पूजन करना चाहिए। बैठे हुए लक्ष्मी गणेश की मूर्ति होनी चाहिए। चौथा, लक्ष्मी जी की मूर्ति खरीद खरीदते समय ध्यान रखें कि उनके हाथ से सिक्के गिर रहे हों। इन लक्ष्मी को धन लक्ष्मी कहा जाता है। धन लक्ष्मी का पूजन घर घर में धन्य ध्यान और समृद्धि लाता है। पांचवा, उल्लू के बजाय हाथी या कमल के आसन पर विराजमान लक्ष्मी जी की मूर्ति का पूजन करना लाभदायक होता है। हैप्पी दिवाली सभी को। जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे।